स्टार्ट करता हूँ अपनी क्लास आज झारखंड में हुए विधानसभा के इलेक्शन से बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का। मैं फैज़ अहमद, आप Unacademy में मुझे फॉलो कर सकते हो। मेरा नाम हो गया फैज़ अहमद। चलो स्टार्ट करते हैं। देखो, झारखंड में सबसे पहले आप ये जानो, ये फाइव डिवीज़न में आपका पटा हुआ है, जो कि एक Palamu division, north Chota Nagpur division, south Chota Nagpur division, Santhal Pargana और ये नया जो जुड़ा है ये आपका कोल्हान डिवीज़न। अगर आपसे एग्जामिनर ये क्वेश्चन अराइज करता है कि झारखंड का नया डिवीज़न कौन सा है, तो वो आपका कोल्हान डिवीज़न है, ठीक ना। मतलब कि कोल्हान परगना, संथाल परगना, ये सब आपका हो गया। ये संथाल परगना डिवीज़न हो गया, ये पलामू डिवीज़न हो गया, ये नॉर्थ छोटा नागपुर और ये साउथ छोटा, और सबसे बड़ा नया जो डिवीज़न बना है वो आपका कोल्हान डिवीज़न बना है, ठीक। चलो अब आते हैं, झारखंड विधानसभा का जो चुनाव हुआ था वो आपका इक्यासी सीट के लिए हुआ था। टोटल सीट जो यहाँ पर है वो बिरासी सीट है, ठीक ना, एटी टू सीट है, जिसमें से एस टी एस सी की जो संख्या है और शेड्यूल कास्ट की वो आपकी नौ सीट है और एस टी के लिए आपका ट्वेंटी एट सीट है और जनरल जो है वो आपका फोर्टी फोर सीट है, जिसमें से एक आपका सीट है वो आपका एंग्लो इंडियन। अगर हम क्या करते हैं, अगर हम सभी को जोड़ते हैं आपका एस सी एस टी और जनरल को अगर हम जोड़ते हैं तो टोटल मेरा कितना हो जाएगा, एट्टी वन हो जाएगा, जिसमें अभी आपका तुरंत इलेक्शन जो हुआ था, ठीक ना, और वन जो है वो आपका एंग्लो इंडियन है। चलो ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट। सबसे पहले जानते हैं क्या चीज़ की जो फाइव डिवीज़न मेरा है उसमें से मेरा सबसे पहला division Palamu division. Palamu division में मेरा कौन कौन सा डिस्ट्रिक्ट आ जाता है वो देखते हैं। तो पलामू डिवीज़न में मेरा पलामू आ जाता है, गढ़वा आ जाता है, लातेहार। तो देखो यहाँ पर पलामू, गढ़वा और लातेहार, ये जो है वो आपका पलामू डिवीज़न हो गया। तो इसके अंदर जो इलेक्शन जो हुआ था वो ग्यारह सीट के लिए हुआ था, ठीक ना। यहाँ पर ग्यारह जगह पर इलेक्शन हुआ था, जिसमें से भाजपा ने पाँच, झामुमो ने दो, कांग्रेस ने एक और एनसीपी ने एक सीट यहाँ पर हासिल किया है, ठीक। अब चलो यहाँ पर अब बात करते हैं north Chota Nagpur division. North Chota Nagpur division में आपका चतरा, हजारीबाग, कोडरमा, गिरिडीह, रामगढ़, बोकारो और धनबाद, ये आपका है। यहाँ पर आपका 21 सीट, 21 सीट के लिए यहाँ पर उम्मीदवार लोग लड़े थे इलेक्शन विधानसभा सीट के लिए, जिसमें से भाजपा ने 11 जीते, कांग्रेस ने 5 जीते, झामुमो ने एक जीते और आजसू ने एक। तो ये आजसू ने एक जो जीता है वो आपका चतरा, ठीक ना, ये चतरा में जीता है। चलो अब आते हैं, अब आते हैं साउथ डिवीज़न, ठीक ना, साउथ छोटा नागपुर डिवीज़न में इसमें आपका लोहरदगा, गुमला, सिमडेगा, रांची और खूंटी। तो ये वाला जो पार्ट है आपका गुमला, लोहरदगा, ये जो पार्ट है आपका रामगढ़ छोड़ दीजिए, ये जो पार्ट है आपका, ये पार्ट हो गया आपका साउथ छोटा नागपुर। इसमें जो सीट जो इलेक्शन जो हुई थी, इसमें कितनी सीट के लिए हुई थी, ये तो पंद्रह सीट के लिए हुई थी, ठीक ना। ये जो इलेक्शन जो हुई, ये आपका पंद्रह सीट के लिए यहाँ पर इलेक्शन लड़ा गया, जिसमें से भाजपा ने पाँच जीते थे, झामुमो ने चार और कांग्रेस ने चार, आजसू ने एक और झामुमो ने एक जीता, ठीक ना। फिर हम बात करते हैं आपका यहाँ पर देखो, अब बात करते हैं कोल्हान डिवीज़न, जो नया डिवीज़न बना है उसमें आपने कोल्हान डिवीज़न देखा, इसमें आपका वेस्ट सिंहभूम, वेस्ट सिंहभूम, सरायकेला खरसावां और ईस्ट सिंहभूम आ जाएगा। तो सरायकेला खरसावां, वेस्ट सिंहभूम और ईस्ट सिंहभूम, तो ये आपका जो है ये कोल्हान डिवीज़न हो गया। इस कोल्हान डिवीज़न में टोटल जो सीट हुई थी, टोटल सीट में जो लड़ाई हुई थी वो फोर्टीन सीट के लिए लड़ाई हुई थी, जिसमें झामुमो ने ग्यारह सीट जीते, कांग्रेस ने दो जीते, निर्दलीय ने एक जीते और भाजपा ने एक जीता, ठीक ना। जिसमें से निर्दलीय जो एक जीते हैं वो आपका ईस्ट सिंहभूम, जिसको हम सरयू राय, सरयू राय ने यहाँ से जीता है। चलो इसके बारे में आपको अच्छा से बताऊंगा, वो देख लेना। संथाल परगना, अब आते हैं संथाल परगना डिवीज़न के बारे में। संथाल परगना आपका ये वाला जो एरिया हो गया वो संथाल परगना के अंदर आता है। तो संथाल परगना में आपका जामताड़ा, देवघर, दुमका, पाकुड़, गोड्डा और साहेबगंज आते हैं, जिसमें आपका ग्यारह सीट के लिए यहाँ अठारह सीट के लिए यहाँ पर लड़ाई हुआ था, जिसमें झामुमो ने नौ सीट जीते, भाजपा ने चार जीते, कांग्रेस ने चार और झा जेवीएम जेवीएम ने एक सीट जीते। चलो अब डिस्कस करते हैं अच्छे से। यहाँ पे देखो, ये झारखंड का जो विधानसभा जो हुआ था उसका परिणाम है 2019 का, जिसमें यहाँ पर एसटी सीट के लिए अगर क्वेश्चन राइज करता है, एसटी का सीट जो 18 था उसमें एसटी में झामुमो ने 17 सीटें जीती, ठीक ना। झामुमो ने 17 जीत, भाजपा ने 5 जीते और कांग्रेस ने भी 5 जीते और यहाँ पर इंडिपेंडेंट ने एक जीता था, ठीक ना। फिर आते हैं आपका एससी की सीट के लिए, तो एससी जो सीट हुआ था, एससी में कितना है आपका 9 सीट है। 9 सीट जो है आपका, इसमें भाजपा ने 5 जीते, झामुमो ने 3 जीते और रजत ने 1 जीता, ठीक ना। ये हो गया आपका एसटी और एससी में कितने कितने सीट जीते गए थे। एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन अराइज करता है कि एसटी के सीट जो है वो 28 है, जिसमें से सबसे ज़्यादा सीट किसने जीती, तो वो झामुमो ने जीती, ठीक ना, जेएमएम ने। अब आते हैं आपके रिजल्ट पे। रिजल्ट मैं आपको ये दिखा रहा हूँ झारखंड इलेक्शन के बोर्ड का, जिसमें आजसू पार्टी ने 2 विन जीते हैं, 2 पार्टी जीते हैं, भारतीय जनता पार्टी ने आपका 25 सीट जीते हैं और कम्युनिस्ट इंडियन पार्टी ने आपका 1 सीट जीता है, इंडिपेंडेंट ने दो जीते हैं, कांग्रेस ने आपका सोलह जीता है और जेएमएम ने आपका झारखंड मुक्ति मोर्चा ने तीस जीती है, जिनमें हेमंत सोरेन इन्हीं का सरकार यहाँ पर बनने वाला है। फिर हम बात करते हैं जेवीएम मतलब कि झारखंड विकास मोर्चा की बात करते हैं, बाबूलाल मरांडी तो यहाँ पर तीन जीतते हैं। नेशनल कांग्रेस पार्टी में एक और राष्ट्रीय जनता दल में एक। राष्ट्रीय जनता दल में आपका सिर्फ चतरा से जीता गया है, ठीक ना, ये भी आपको एकदम याद रखना है। चलिए आप बात करते हैं अब इस बार का जो इलेक्शन जो हुआ है उसमें दस महिला जो है, दस महिला आपका क्या बनी है, विधायक बनी है, जिसमें सबसे कम उम्र वाली महिला जो है वो आपका अम्बा प्रसाद, अम्बा प्रसाद जो है सबसे कम उम्र वाली अम्बा प्रसाद बनी है। तो देखिए नीरा यादव, नीरा यादव यहाँ से बनी है, तो नीरा यादव को हम बोल सकते हैं नीरा यादव कोडरमा से, नीरा यादव आपका कोडरमा से जी है, ये आपका भाजपा से रिलेटेड है। फिर आपका अम्बा देवी, ये बड़का गांव से रिलेट करती हैं, बड़का गांव से इस, इसने लड़ा था, ये कांग्रेस से थी। एग्जामिनर ये आपसे क्वेश्चन राइज कर सकता है कि अम्बा प्रसाद, अम्बा प्रसाद जो है वो कहाँ से लड़ी थी और उनका दल जो था वो किस पार्टी से थी, तो वो बड़का गांव से लड़ी थी और पार्टी का नाम आपका कांग्रेस, कांग्रेस था। फिर पुष्पा देवी, ये आपका छतरपुर से भाजपा। तो ये आपका सारा डिटेल्स दिया हुआ है। इसमें आपका ममता देवी, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है जो कि रामगढ़ से लड़ी और ये आपका कांग्रेस से रिलेटेड करती है, मतलब कि कांग्रेस की पार्टी में से है। तो ये आपको जो है ये आप सारे याद कर लेना, फिर आपको मैं आपका जो एग्ज़ाम में क्वेश्चन आने वाला है मैं वो आपको समझाता हूँ। तो ये मैंने आपको सब नोट करवा दिया हूँ, मैं आपको बता भी दिया हूँ। देखो अब रघुवर दास की बात करते हैं, ये आपके पास्ट के सीएम रह चुके हैं। इन्होंने अपना इस्तीफ़ा कब दिया, तो तेईस दिसंबर को अपना इस्तीफ़ा दिया। ये साथ ही साथ आपका कैबिनेट मिनिस्टर भी थे। कैबिनेट मिनिस्टर के साथ साथ ये आपका श्रम नियोजन एवं परियोजना प्रशिक्षण में आपका ये कैबिनेट मिनिस्टर थे। ये जमशेदपुर ईस्ट, जमशेदपुर ईस्ट से ये अपना इलेक्शन लड़ रहे थे, जिन जिसमें इसमें सरयू राय, सरयू राय से ये हार गए, जो कि इंडिपेंडेंट यहाँ पर खड़ा हुए थे। सरयू राय से हारने मतलब कि इनका जो वोटिंग मार्जिन है वो पंद्रह हज़ार आठ सौ तैंतीस। ये आपके लिए एग्ज़ाम में क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट पड़ जाता है कि सीएम रघुवर दास कितने वोटों से हारे और किससे हारे, तो सरयू राय से हारे जो कि इंडिपेंडेंट मतलब निर्दलीय खड़े हुए थे और इनका मार्जिन कितना था तो पंद्रह हज़ार आठ सौ तैंतीस। ये नंबर आपको इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना, क्योंकि ये सीएम से रिलेटेड है। सीएम कितने वोट से हारे आपका एग्जाम में क्वेश्चन अराइज किया जा सकता है।
तो कितने वोट से हारे? तो पंद्रह हज़ार आठ सौ तैंतीस। एग्जामिनर ये भी क्वेश्चन राइज कर सकता है कि पिछले बार जब 2014 में जो इलेक्शन हुए थे उस समय रघुवर दास कितने वोटों से जीते थे? तो वो पास्ट में जो जीते थे वो सत्तर हज़ार एक सौ सत्तावन सीट से जीते थे, लेकिन इस बार उल्टा हो गया, वो पंद्रह हज़ार आठ सौ तैंतीस वोटों से हार गए। जो निर्दलीय खड़े हुए थे सरयू राय, वो कितने वोट लाए, टोटल वोट लाए जो, वो तिहत्तर हज़ार नौ सौ पैंतालीस वोट लाए टोटल। चलो ये रघुवर दास की बात मैंने कही थी, रघुवर दास की बात खत्म। अब आते हैं सरयू राय की बात करते हैं। तो सरयू राय जो है वो आपका इंडिपेंडेंट खड़ा हुए थे और उन्होंने तिहत्तर हज़ार नौ सौ पैंतालीस वोट लाए। इन्होंने लीड किया किसको? सीएम, जो कि चीफ मिनिस्टर थे रघुवर दास, जो कि बीजेपी से रिलेटेड थे। इन्होंने मार्जिन आपका पंद्रह हज़ार आठ सौ तैंतीस। ये मिनिस्टर है संसदीय कार्य, संसदीय कार्य, खाद्य वितरण एवं उपभोक्ता मामले, ये आपका ये मिनिस्टर है। मिनिस्ट्री इनको यहाँ पर ये आपका मिनिस्टर में थे। देखो मिनिस्ट्री की जब बात करते हैं तो टोटल सीट मेरा इक्यासी हो गया, इसका जो है पंद्रह परसेंट जो रहेगा, फिफ्टीन परसेंट जो रहता है वो मिनिस्ट्री बनते हैं, ठीक ना, मिनिस्टर लोग बनते हैं। तो पंद्रह परसेंट अगर हम इक्यासी का निकालेंगे तो बारह से ग्यारह से बारह लोग जो हैं, बारह लोग जो हैं वो आपका मिनिस्टर पद लेंगे, जो कि हेमंत सोरेन मतलब कि जो कि सीएम जो रहेंगे वो डिसाइड करेंगे कि हाँ सीएम डिसाइड करेंगे कि कौन मिनिस्टर में रहेगा वो बारह सीट पे, तो वो सीएम ही डिसाइड करेंगे। चलो अब बात करते हैं दूसरे हेमंत सोरेन की बात करते हैं, जो कि इस बार के मुख्यमंत्री बनने वाले हैं, ये झारखंड झारखंड मुक्ति मोर्चा से। इन्होंने दो जगह से वो आपका वोट लड़ा था, दो जगह से वोट लड़ा था आपका, यहाँ पर साफ साफ बताया जा रहा है। तो पहला जो वोट लड़े थे वो उन्होंने दुमका से लड़ा था और दूसरा उन्होंने लड़ा था बरहेत से लड़ा था। दुमका से उन्होंने उन्होंने लुइस मरांडी, बीजेपी से जो लड़े थे लुइस मरांडी, उन्हें पराजित कर पराजित किया और सीमन सोरेन को बरहत से बरहेत से सिम, सिमोन महल मालतो, सिमोन मालतो जो कि बीजेपी से खड़े हुए थे उन्हें हराया। तो अब बात करते हैं यहाँ पर एग्जामिनर आपसे क्या क्वेश्चन राइज कर सकता है कि हेमंत सोरेन कौन कौन सी जगह से अपना विधानसभा का चुनाव लड़े थे। तो पहला हो गया आपका दुमका और दूसरा हो गया बरहेत। फिर एग्जामिनर आपसे ये क्वेश्चन राइज कर सकता है कि दोनों मतलब कि हेमंत सोरेन अगर दुमका से लड़े थे तो उनका लीड करने वाला मतलब कि उनको टक्कर देने वाला आपका कौन था, तो वो आपका लुइस मरांडी था जो कि बीजेपी से था। तो अब ये भी आपसे क्वेश्चन राइज कर सकता है कि दुमका से वो कितना वोटों से जीते, कितना वोटों से जीते और कितना वोट लाए, ये दोनों में आपको एकदम डिफरेंस है। तो कितना वोटों से जीते तो वो मार्जिन हो जाएगा आपका तेरह हज़ार एक सौ अट्ठासी वोटों से वो जीते दुमका में, और लेकिन टोटल उनका वोट कितना आया तो वो इक्यासी हज़ार सात वोट आया। अगर बरहेत की बात करते हैं तो क्वेश्चन एग्जामिनर ये सेट कर सकता है आपका कि हेमंत सोरेन बरहेत में कितने टोटल कितना वोट लाए, तो वो आपका तिहत्तर हज़ार सात सौ पच्चीस। और कितने वोटों से जीते, तो वो पच्चीस हज़ार सात सौ चालीस वोटों से जीते। उन्होंने किसे हराया, मतलब किसे हराया, तो वो तो बहुत लोग हराते हैं, लेकिन लीडिंग करने वाले कौन से आपके बीजेपी थे, तो वो आपका सिमोन महलोत थे। ठीक, यहाँ तक आपको सब समझ में आ रही बात। चलो अब आते हैं दिनेश उरांव की बात करते हैं। देखो ये दिनेश उरांव आपको लगेगा नया चेहरा, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपका मिनिस्ट्री पद में थे, क्योंकि ये आपका विधानसभा एटवीं विधानसभा के अध्यक्ष हैं, ठीक ना। ये जो अध्यक्ष थे विधानसभा के अध्यक्ष, ये आपका एट्थ थे, ठीक ना, एट्थ पोजीशन पे थे। इन्होंने सात जनवरी दो हज़ार सात जनवरी दो हज़ार पंद्रह में ही इन्होंने अपना अध्यक्षता संभाला था, मतलब कि विधानसभा के अध्यक्ष बने थे। ये सिसई गुमला, सिसई गुमला में ये आपका लड़ रहे थे, सिसई गुमला में लड़ रहे थे। इन ये हार गए, कितने वोटों से हारे, तो अड़तीस हज़ार चार सौ तेरह वोट, सत्रह वोटों से हारे। इनको हराने वाला कौन था, तो जिग्गा सुसारन, जिग्गा सुसारन जो कि एम एम से, जे एम एम से हैं, ठीक ना। तो देखो एग्जामिनर इसमें से क्वेश्चन ये अराइज कर सकते हैं आपका कि दिनेश उरांव जो कि आपके फॉर्मर आपका विधानसभा अध्यक्ष थे, उन्हें कौन हराया, तो उन्हें कौन हराया, तो जिग्गा सुसरन ने हराया। तो कितने वोटों से हराया, तो अड़तीस हज़ार चार सौ सत्रह वोटों से हराया। एग्जामिनर ये भी क्वेश्चन अराइज कर सकता है कि दिनेश उरांव कौन, दिनेश उरांव तो कौन से पार्टी से थे, बीजेपी से थे, ठीक है। इन्होंने कहाँ से अपना विधानसभा का इलेक्शन लड़ा, तो वो सिसई से लड़े थे, ठीक। चलो अब आते हैं आगे। आलमगीर आलम, आलमगीर आलम के बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि ये कांग्रेस से रिलेटेड थे। ये भी आपके विधानसभा के फिफ्थ, ये फिफ्थ थे ना, फिफ्थ एडिशन की ये विधानसभा के अध्यक्ष थे। आलमगीर आलम जो है वो कांग्रेस पार्टी के थे और ये फिफ्थ विधानसभा जो हुआ था उसके ये अध्यक्ष थे। इन्होंने अध्यक्षता अपनी 20 अक्टूबर 2006 से लेकर के 26 दिसंबर 2009 तक रखा था। इन्होंने अपना वोट जो है वो पाकुड़ से लड़े, ठीक ना। ये सब अपना जो विधानसभा जो इलेक्शन है वो अपने पाकुड़ से लड़े और विनर जो हुए वो आलमगीर आलम ही है। इन्होंने मैक्सिमम वोट जो है, सबसे ज़्यादा वोट जो है एक लाख अट्ठाईस हज़ार दो सौ अठारह सबसे ज़्यादा वोट लाने वाले आलमगीर आलम है विधानसभा के। इस बार के 2019 के जो इलेक्शन जो हुआ है, 2019 के इलेक्शन में सबसे ज़्यादा वोट लाने वाले कैंडिडेट का नाम है आलमगीर आलम। एग्जामिनर आपसे ये क्वेश्चन अराइज कर सकता है कि विधानसभा 2019 का इलेक्शन में सबसे ज़्यादा वोट लाने वाले उम्मीदवार का नाम बताएं, तो वो है आपका आलमगीर आलम, जो कि किससे पार्टी से रिलेट करते हैं, तो वो आपका कांग्रेस पार्टी से डिपेंड करते हैं, कांग्रेस पार्टी के हैं वो मेंबर।
और ये इसके बारे में ये भी क्वेश्चन अगर राइज करना चाहेगा एग्जामिनर तो ये भी कर सकता है, अगर फंसाने के लिए अगर डिफिकल्ट क्वेश्चन सेट करना रहेगा तो कि आलमगीर आलम जो है विधानसभा के अध्यक्ष, विधानसभा के अध्यक्ष थे, ठीक ना, ये आपने याद रखना। एग्जामिनर ये क्वेश्चन राइज करेगा कि आलमगीर आलम इससे पहले 2006 से 9 में क्या थे, तो विधानसभा के अध्यक्ष थे। चलिए अब आप बात करते हैं लक्ष्मण गिल्लू की। तो लक्ष्मण गिल्लू की जब बात करना ये कि देखो मैं जो आपको नाम बता रहा हूँ आपको लगेगा कि हाँ क्यों बताया जा रहा है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि लक्ष्मण गिल्लन जो है वो चीफ ऑफ द बीजेपी, मतलब कि आपका बीजेपी के स्टेट बीजेपी के अध्यक्ष थे, ठीक ना। State party chief of BJP मतलब कि स्टेट पार्टी जो मतलब कि हर एक स्टेट के जो होते हैं बीजेपी के मेन लीडर जो होते हैं वो लक्ष्मण गिल्लू थे, गुल हम्म, गिल्लू ही थे। ये आपका चक्रधरपुर, चक्रधरपुर से ये आपका एक इलेक्शन लड़ रहे थे, बट ये यहाँ पर हार जाते हैं। हारने का तो ये किससे हारे थे? सुखराम उरांव। सुखराम उरांव जो कि आपका जेएमएम से रिलेट करते हैं, जेएमएम पार्टी के हैं। सुखराम उरांव से ये बारह हज़ार दो सौ चौंतीस वोटों से हार गए। तो देखो मेरा मेनली मकसद यही है क्वेश्चन बताने का कि जो एग्जामिनर के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं सोचता हूँ, और इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि जो आपके इम्पोर्टेंट मेंबर थे, इम्पोर्टेंट मेंबर का ही जो वो जीते हैं उससे ही एग्जामिनर ये क्वेश्चन अराइज कर सकता है। और दूसरा मतलब कि, कि वो तो इक्यासी मेंबर, इक्यासी मेंबर से थोड़ी क्वेश्चन अराइज करेगा, जो जो इम्पोर्टेंट है। जैसे कि मैंने आपको तुरंत बताया कि दिनेश राव, दिनेश राव क्या अच्छी थे, वो आपका विधानसभा के अध्यक्ष थे, ठीक। फिर हेमंत सोरेन तो वो आपका सीएम बनने वाले, इससे क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा। फिर आपका सरयू राय, सरयू राय से क्वेश्चन इसलिए रहेगा क्योंकि ये इंडिपेंडेंट लड़े थे और ये रघुवर दास को हराए हैं, रघुवर दास को हराए हैं वो भी पंद्रह हज़ार आठ सौ तैंतीस वोटों से, इसीलिए इंपॉर्टेंट हो गया। फिर हेमंत सोरेन की बात तो वो बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपका सीएम थे और ये हार गए और ये पूरा कार्यकाल अपना कंप्लीट किए हैं, ठीक ना। ये भी आपका एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलो ठीक है, यहाँ पर हो गया। अब आते हैं गवर्नर। गवर्नर के पास हेमंत सोरेन ने अपने 50 एमएलए मतलब 50 एमएलए का सपोर्ट लेकर के हेमंत सोरेन ने अपनी अध्यक्षता संभालने के लिए गवर्नर, गवर्नर जो है वो द्रौपदी, द्रौपदी मुर्मू है, उसको अपना सौंपा है, जिसमें से जेएमएम के 30 सीट हैं, कांग्रेस के 16 सीट हैं, आरजेडी के एक सीट है और जेबीएम के 3 सीट है। जिसमें आरजेडी जो है, आरजेडी के एक सीट जो है वो आपका सत्यानंद भोक्ता, जिन्होंने एक लाख एक हज़ार सात सौ दस सीट जो कि चतरा से यहाँ पर लड़े हैं, उन्होंने जीता है। ये इम्पॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि आरजेडी ने एक ही सीट हासिल की, वो भी सत्यानंद भोक्ता ने, वो भी सबसे ज़्यादा वोट लेकर के आए हैं, एक लाख एक हज़ार सात सौ दस वोट लाए हैं, वो भी चतरा से, इसलिए ये इम्पॉर्टेंट हो जाता है। तो अब देखो यहाँ पर क्या बताता हूँ मैं, कि अब इक्यासी जगह से वोट लड़े गए तो इक्यासी इक्यासी जगह से वोट लड़े गए तो टोटल कैंडिडेट ने कितने खड़े हुए थे? तो मेल कैंडिडेट जो है वो आपका एक हज़ार अट्ठासी मेल कैंडिडेट थे और फीमेल कैंडिडेट एक सौ सत्ताईस थी। और टोटल जो हो गए वो आपका एक हज़ार दो सौ पंद्रह सीट, मतलब कि एक हज़ार दो सौ पंद्रह मेंबर लोग हैं वो इलेक्शन लड़े इक्यासी जगह से, जिसमें महिला अगर देखा जाए तो वो दस जीती और मेल देखा जाए तो वो इक्यासी जीत, इकहत्तर जीते, ठीक ना। जिसमें आपका सबसे ज़्यादा कैंडिडेट जो है वो सबसे ज़्यादा कैंडिडेट जो है वो कहाँ पर, ईचागढ़, ईचागढ़ में सबसे ज़्यादा ही कैंडिडेट लोग ने खड़ा हुआ था। कितना कैंडिडेट खड़े हुए थे? तो थर्टी वन कैंडिडेट यहाँ पर खड़े हुए थे। फिर विनर जो हुए यहाँ पर सबिता महतो, सबिता महतो यहाँ पर विनर हुई संतावन हज़ार पाँच सौ तीस नम तीस वोट ला करके। फिर आपका सबसे कम जो है, सबसे कम जो कैंडिडेट खड़ा हुए थे किस जगह से, तो सरायकेला से सबसे कम कैंडिडेट खड़ा लिए थे, सात कितने कैंडिडेट थे, जिसमें से जीती जीता कौन है, तो चंपई सोरेन, चंपई सोरेन यहाँ से जीती है, ठीक है। फिर हम्म, तो आप मुझे Unacademy में भी फॉलो कर सकते हैं और मेरा यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें, शेयर करें मेरे वीडियो को, जिससे आपको बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट प्रॉफिट होगा। ये मेरा Unacademy का लिंक है, आप इसमें जा कर के मेरे बहुत सारे कोर्स वहाँ पर मैं पढ़ा रहा हूँ, तो आप वहाँ पर जा कर के आप पढ़ सकते हैं। Okay, thank you.